आज की सेशन में हम लोग डिस्कस कर रहे हैं गेट 2020 का कैल्कुलास का कोश्चन यह बहुत ही ट्रिकी कोश्चन है और बहुत ही इजी है तो पहले कोश्चन आप लोगों देख लिजिए कोश्चन नमबर 9 ठीक है? कोश्चन नमबर 9 में क्या कर रहा है? आपको दो क्रिटिकल पॉइंट दिया है क्रिटिकल पॉइंट मतलब अस्टिशनेरी पॉइंट जो आप जानते हैं वहीं वाला है एक एफेक्स वाई दिया है फंक्सवन अप टू वेरियेबल्स देन सम कल्कुलेशन करके आपको बताना है इन वे से कौन सार्ट रू है? ठीक है? तो देखते हैं इसको ओके तो एक कोशन रहा आपका अब जैसा कि मैंने पहले आपको लेक्चर्स में बताया हुआ है यह आप जानते होंगे तेक बाद रिकॉल करवा दे रहा हूँ इस टैप को कुशन में क्या करना होता है? आपको fxy दिया रहता है दिन आपको fx क्लिकुलेट करना होता है fy क्लिकुलेट करना होता है equal to zero put करके solve करना होता है यहां से कुछ points निकलेंगे जिनको हम लोग stationary point बोल दे ठीक है? या फिर critical point यह एक point भी हो सकता है एक से ज्यादा point भी हो सकता है ओके? ठीक है एक point निकलने के बाद फर्दर आपको क्या calculate करना है? fxx, fyy and fxy calculate करना है एक calculate करने के बाद इन तीनों का value add इस जो एक critical point है इस point पे मालनों इसको x not y not एक point है तो एक point पे यह फिर एक से ज्यादा point है तो एक से ज्यादा point पे आपको इन सारे value के calculate करना होगा है next आपको क्या calculate करना होगा? fxx into fyy minus fxy इसका whole square ठीक है? अब एक greater than 0, less than 0 and equal to 0 तीन possibility होगी इस case में maximum minima के बात करेंगे इस case में हमारा shader point हो जाएगा और इस case में कुछ नहीं कर सकते है तो चलिए देखते हैं कैस होता है अब जैसा मैंने पहले बताया था आपको ठीक है? question में हमें fxy दिया था मैंने fx और fyi यहाँ से निकाल लिया ठीक है? यहाँ से निकाल लिया ठीक है? अब मैंने क्या बाला था? fx और fyi के 0 put कर देना है अब यहाँ से अब solve करके निकालोगे तो कुछ न कुछ आपका point निकलेगा इस question में देखिए आपको यहाँ पे दो critical point already दिया हुआ है तो जब critical point दिया हुआ है तो आपको solve करने की जरूरत नहीं है इन दोनों point पे analysis कर लिजिए आपका काम और भी अशान हो जाएगा ओके? देखते हैं अब हमारे पास दो point दिया था उस दोनों point को मैंने no down कर लिया मेरे पास एक critical point 4,0 है और second का 0,1 by 2 है अब इस point पे मैंने fx और fy निकाल लिया तो यहां से देखेंगे आपकी यह value निकाले एक जूरो कर दिया तो यहां से एक relation alpha बीटा में आ गया और second इस point पे second critical point पे देखा यहां पे fx और fy निकाल लिया तो यहां से alpha बीटा में एक relation आ गया अब देखिए इसको और इसको लेकर solve कर देजे दो variable दो equation तो यहां से unique solution निकल जाएगा तो यहां से alpha बीटा निकल जाएगा तो आप solve करेंगे तो आपको पता चलेगा कि alpha बीटा का value 3 आ रहा है ठीक है आप वीडियो को पहुच करके इसको solve कर लिए एक बार क्योंकि जैसे आप जानते हैं अब alpha बीटा का value निकलने एक बाद इस आ से मैंने calculate कर लिए आप देख सकते हैं fx equal to इतना आ गया alpha बीटा का value रखने के बाद उसी तरह fy इतना आ गया alpha बीटा का value रखने के बाद अब further मैंने किया किया partial derivative fx का x का respect में किया और fy का y के respect में किया ठीक है and fxy मैंने जैसे तीनों टर्म आपको बताया था रिरिवेशन म greater than zero होगा तो मैंने बोला थे maximum minimum की बात करेंगे तो इसमें क्या condition होते है अगर greater than zero होगा तो आपको fx पर देखना होता है अगर greater than zero हो तो minima अगर यहां से हम देखते हैं इसको next one मैंने बता थे कि अगर less than होगा तो saddle point हो जागा अब इस case में क्या करना है आपको point रखके solve कर देना है और जो आएगा उसके बिसपर answer बता देना है यहाँ पर मैंने a cheese note down कर लिया अब आपके option में देखिए हमने previously solve किया तो यहाँ पर alpha beta 3 3 आया था तो आप option 3rd देखिए option 3rd में क्या है alpha is equal to 4 and beta is equal to 3 तो यहाँ से आपका c option discard हो जागा तो आपके पास बचा a, b, d और तीनों में ही आपका क्या लिया हुआ है जो point लिया हुआ है 4,1 by 4, minus 1 by 2 लिया हुआ तीनों ही case में है तो तीनों ही case में मतलब मुझे इस point पर देखना है अब इस point पुझे होगा उसके बेस पे option बता देना है तो मैंने जो solve किया और solve काने के बाद मुझे fx into fyy minus fxy का whole square जो निकला वो 12 into minus 6 ठीक है ए पोजेटिव है ए निगेटिव होगा तो आपको पॉटक निगेटिव होगा लेस दिन जिरो लेस दिन की जिरो हमने हो गया यह बहुत पॉइंट अप लोकल मिन वहां नहीं यह भी गलत क्योंकि लेस देव जिरो थो तो शैडर पांट होगा अथा आपका option भी टू इस टैप से एक next question पूशा होगा तो आपके लिए homework रहाएगा उस question को करने को अगर आप question समझ गए पिछला method ओ था 2020 gate का question ठीक है यह देखिए 2090 gate का question ठीक है तो आपको ओ question अगर यह समझ में आ गए तो इस question को homework नोट डाउन कर लिए इसका answer भी यहाँ पर mark की आवा कि C option है तो आपको solve करकर देखना है कि C आ रहाएग नहीं आ रहा है ठीक है तेंक यू